Hello friends, welcome to my channel. मेरा नाम अर्चना है। आज हम छोले चावल तैयार करेंगे। आज हम गांव स्टाइल में छोले चावल तैयार करेंगे, यानी कि जब घर में बहुत ही कम सामग्री हो और कुछ चटपटा खाने का मन हो या घर में कोई गेस्ट आए, तो ऐसी परिस्थिति में आप किस तरह से तैयार करें जो स्वादिष्ट भी लगे और कम चीज़ों से भी तैयार हो जाए। तो आज हम बिल्कुल सिंपल chole एंड jeera rice तैयार करेंगे, लेकिन खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होगा। तो चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। सबसे पहले हमें चना को भीगने के लिए रखना है। तो जितने लोगों में आपको सर्व करना हो उसी हिसाब से चना को भीगने के लिए रख दें। अगर आप पाँच से छः लोगों के लिए छोले बना रहे हैं तो ढाई सौ ग्राम छोले को भीगने के लिए रात भर रख दें और मॉर्निंग में इसे जब आपको बनाना हो तब छोले को पानी से धोकर कुकर में डालें और जितना चना है उसका डबल पानी डाल दें। दो आलू भी इसमें ऐड कर सकते हैं। आलू डालने से ग्रेवी थोड़ा गाढ़ा होता है और स्वाद भी अच्छा होता है। तो मैं यहाँ पे दो आलू भी डाल रही हूँ। छोले, पानी, आलू और आधा चम्मच हल्दी और स्वाद अनुसार नमक, यानी कि लगभग आधा चम्मच नमक भी डाल देंगे और इन चीज़ों को डालकर इसे उबलने के लिए चढ़ा देंगे। उबलते समय अगर आपके पास बड़ी इलायची हो तो दो बड़ी इलायची, एक स्टार और तीन से चार लौंग डाल सकते हैं। अगर नहीं है तो आप बिना इसके भी बना सकते हैं। तो तीन से चार सीटी लगने तक, तीन चार विसिल आने तक छोले को उबालेंगे। उसके बाद गैस ऑफ कर देंगे और कुकर का लीड अपने आप खुलने देंगे। जब इसका गैस लीक हो जाएगा उसके बाद ही हम इसे खोलेंगे। अब छोले उबलकर तैयार हो चुका है, बहुत ही सॉफ्ट तैयार हुआ है। तो अब हम इसके लिए तड़का तैयार करेंगे। तो तड़का तैयार करने के लिए मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें एक चौथाई कप रिफाइंड तेल डाल देंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे दो से तीन तेज पत्ता, आधा चम्मच जीरा और कुछ खड़े मसाले ऐड कर सकते हैं, लेकिन अगर खड़े मसाले नहीं है तो बिना खड़े मसाले का भी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। तो मैं इसमें खड़े मसाले नहीं डाल रही हूँ, बस तीन से चार तेज पत्ते और आधा चम्मच जीरा डाल दिया है। इसे चटकने देते हैं और जैसे ही जीरा चटक जाए, उसका कलर चेंज हो जाए, यानी कि हल्का सा जलने लगे, तब आपको इसमें डालना है आधा कप कटा हुआ प्याज, यानी कि लगभग 100 ग्राम प्याज को बारीक काट कर इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करके फ्राई करेंगे। लगभग 30 से 40 सेकंड जब पकेगा तो आप देखेंगे कि प्याज का कलर चेंज हो चुका है, प्याज फ्राई हो चुका है। तब आपको डालना है इसमें एक चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट। लहसुन अदरक का पेस्ट डालकर अच्छी तरह से मिक्स करें और इसके बाद हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालकर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसके बाद डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर फिर से मिक्स करेंगे और फिर डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर डालकर भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसके बाद हम आधा कप पिसा हुआ टमाटर डालेंगे। तीन टमाटर को मैंने पीस कर तैयार कर लिया है और यह आधा कप पिसा हुआ टोमेटो पेस्ट इसमें डाल देंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर तक इसी तरह से पकाएंगे। पकते हुए 30 सेकेंड हुआ है और आप देख सकते हैं कि टोमेटो का पानी सूखने लगा है। फिर से हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और लिड डालकर फिर से पकने देंगे। लगभग एक से डेढ़ मिनट जब हो जाए तब आप देखेंगे कि पानी सूख चुका है, तेल ऊपर आने लगा है। तब हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच देगी मिर्च मसाला। आप बिना देगी मिर्च का भी बना सकते हैं, देगी मिर्च से केवल कलर आता है। अगर आप ज़्यादा मिर्च खाते हैं तो आपको देगी मिर्च डालने की आवश्यकता नहीं है, उसी से अच्छा कलर आ जाएगा। देगी मिर्च डालकर भी हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, थोड़ी देर और भुनेंगे, थोड़ा और पकाएंगे और फिर आप देखेंगे कि इसमें तेल छूटने लगा है, मसाला काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है, मिल चुका है। तब हम इसमें डालेंगे chole. तो chole को एक प्लेट में निकाल लेंगे, साथ में आलू भी निकाल लेंगे और आलू को छोटे-छोटे टुकड़ों में हम तोड़ देंगे। तो मसाला में chole और आलू डालकर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और ढककर दो से तीन मिनट तक हम और पकाएंगे, बीच-बीच में चलाते रहेंगे। पकते हुए जब दो तीन मिनट हो जाए, फ्राई करते हुए जब दो तीन मिनट हो जाए, तब आपको इसमें डालना है पानी। जितने लोगों में सर्व करना है उसी हिसाब से हम पानी डालेंगे। तो जैसे कि मैं तीन से चार लोगों के लिए बना रही हूँ तो इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी डाल दूंगी और इसे मिक्स कर देंगे। इसके बाद हम इसमें इसके स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। तो जैसे कि हमने chole को उबलते वक्त नमक डाला था, तो अभी हम केवल मसाला और पानी के हिसाब से नमक डालेंगे। chole को थोड़ी देर उबलने देंगे। chole जब एक बार उबल जाए तब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच नमक भी डाल देंगे। दोनों डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और फिर से लिड डालकर उबलने देंगे। लगभग दो से तीन मिनट हम इसे लो फ्लेम पर और पकाएंगे, उबलने देंगे। और जब तक chole उबलकर तैयार होता है इस बीच हम जीरा राइस तैयार कर लेंगे। जीरा राइस बनाने के लिए मैंने डेढ़ कप बासमती राइस ले लिया है। सबसे पहले हम इसे साफ करेंगे और इसके बाद दो से तीन बार पानी से धोकर तैयार करेंगे। तो जीरा राइस हम कुकर में तैयार करेंगे क्योंकि कुकर में बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो आज जीरा राइस झटपट तैयार करेंगे। तो इसके लिए हम एक कुकर लेंगे और इसमें दो से तीन चम्मच करीब देसी घी या रिफाइंड तेल डाल देंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा तब हम डालेंगे एक चम्मच जीरा और जीरा का कलर जब चेंज हो जाएगा यानी कि हल्का सा जलने लगेगा तब हम इसमें दस बारह करी लीव्स डालकर इसमें पका देंगे, मिक्स कर देंगे।
और इसके बाद हम डाल देंगे इसमें धुला हुआ चावल। चावल डालकर एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इसके बाद जितना चावल है उसका डबल पानी डाल देंगे। तो जैसे कि मैंने डेढ़ कप चावल लिया है तो तीन कप इसमें पानी डाल देंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और लिड लगा देंगे। लिड लगाकर फुल फ्लेम पर पकाएंगे। एक विसल आने तक इसे पकने देंगे और जैसे ही एक सीटी आ जाए गैस ऑफ कर देंगे। एक सीटी लग चुका है, गैस ऑफ कर दिया है और इसे ठंडा होने देते हैं। गैस लीक हो चुका है या ठंडा हो चुका है। तो अब हम आपको खोल कर दिखाते हैं किस तरह से जीरा राइस तैयार हुआ है। तो आप देख सकते हैं, वाह कितना सुंदर तैयार हुआ है। एक एक दाना खिला हुआ है। आप देख सकते हैं कि कुकर में भी इतना अच्छा जीरा राइस तैयार हो सकता है। तो अब हम इसे प्लेटिंग कर लेंगे। इधर chole भी उबल चुका है, chole भी तैयार हो चुका है। तो हम गैस ऑफ कर देंगे and chole and jeera rice serve करेंगे। chole एंड जीरा राइस को मैंने प्रेजेंटेशन तैयार कर लिया है। ऊपर से हरा धनिया या पुदीना डालकर इसे गार्निश करेंगे और अपनी फैमिली, अपने बच्चों के साथ एंजॉय करें। अगर आपको मेरी यह recipe पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और लेटेस्ट recipe के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।